नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में 68th BPSC PT 2023 के लिए प्रैक्टिस सेट डिस्कस करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट नंबर 2 है और इसमें टोटल आपके 150 प्रश्न हैं। 150 में से आप सभी लोग कितने क्वेश्चन सही करते हैं उसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और इसका पहले प्रैक्टिस सेट नंबर 1 को अपलोड कर दिया गया है, जो नहीं देखे जाके देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा। ये प्रैक्टिस सेट किसका है, तो एडुटेरिया का प्रैक्टिस सेट है, जो मार्केट का सबसे नया प्रैक्टिस सेट है। और इसका पहले अपने चैनल पर जो है घटना चक्र का प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट अपलोड कर दिया गया है, जो नहीं देखे उसे भी जाके देख सकते हैं। वही वीडियो कहाँ पर मिलेगा, तो प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा, वहाँ से लोग जाके देख सकते हैं। और इसका पीडीएफ के लिए Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगता है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में निम्नलिखित में से किसको शामिल नहीं किया जाता है? तो इसमें किसको शामिल किया नहीं जाता है? निजी प्रेषण को शामिल किया जाता है, बाह्य ऋणों पर ब्याज की प्राप्ति इसे भी शामिल किया जाता है, बाह्य अनुदान इसे भी शामिल किया जाता है, जबकि विदेशी निवासियों की आय को शामिल किया नहीं जाता है सकल राष्ट्रीय उत्पाद में। निम्नलिखित में से किसे मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट माना जा सकता है? मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट होता क्या है? तो प्राइवेट कंपनी या सरकारी कंपनी जिस भी माध्यम से पैसा मार्केट से उठाती है उस माध्यम को मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट बोला जाता है। तो देख लीजिए, ट्रेजरी, ट्रेजरी बिल के माध्यम से कंपनी पैसा उठाती है मार्केट से, वाणिज्यिक पत्र के माध्यम से, कैश मैनेजमेंट बिल के माध्यम से, म्यूचुअल फंड के माध्यम से, वाणिज्यिक बिल के माध्यम से। तो सारे माध्यम से जो कंपनियां हैं पैसा उठाती है। तो इसमें क्या हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 1 2 3 4 5 हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि बाजार में मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करने के साधन के रूप में सरकारी बॉन्डों की बिक्री खरीद को कहा जाता है, तो क्या बोला जाता है? ओपन मार्केट ऑपरेशन बोला जाता है। ठीक है, अगर मार्केट में ज़्यादा पैसा हो जाता है तो सरकार अपना बॉन्ड जो है आरबीआई के माध्यम से बेचवाती है। उससे क्या होता है कि जो बॉन्ड लोग खरीदते हैं तो मार्केट में पैसा कम हो जाता है और महंगाई कम हो जाता है। ठीक है, अगर मार्केट में पैसा कम है तो सरकार जो है अपना बॉन्ड को वापस खरीद सकती है। ठीक है, अगर जिसको बेची है उससे बॉन्ड खरीद लेगी तो क्या हो जाएगा, सरकार एक तरीके से इनडायरेक्ट रूप से जो पैसा मार्केट में डाल देगी। ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
प्राय चर्चा में रहने वाले शब्द नॉमिनल जीडीपी के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन आपके सही नहीं है? इसमें से कौन सा कथन आपके सही नहीं है? तो देख लीजिए, नॉमिनल जीडीपी की गणना वर्तमान मूल्य के आधार पर की जाती है, तो बिल्कुल ठीक है। नॉमिनल जीडीपी की गणना आधार वर्ष के मूल्यों के आधार पर की जाती है, तो ये आपकी गलत है, वर्तमान मूल्य के आधार पर की जाती है। नॉमिनल जीडीपी के आंकड़े रियल टाइम जीडीपी की तुलना में सटीक आंकड़े दर्शाते हैं, तो ये भी आपके गलत है। तो इसमें केवल आपके एक सही है और दो और तीन आपके गलत है, और आपसे गलत ऑप्शन पूछा गया था तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। अगर किसी देश का भुगतान संतुलन विपरीत हो गया हो तो उसे किस संस्था से मदद लेनी पड़ेगी? जैसे कि अभी श्रीलंका और पाकिस्तान का जो हाल है बहुत ही खस्ता है, तो आप समझ सकते हैं कि इसे पाकिस्तान के पास क्या डॉलर का जो मात्रा है बहुत ही कम है, ठीक है। तो जो पाकिस्तान है किसके पास जाएगा? तो पाकिस्तान जो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के पास जाएगा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको एग्जाम्पल के माध्यम से इस क्वेश्चन को हम समझाए हैं, इसे आप दोबारा भी देख सकते हैं कि अगर किसी देश का भुगतान संतुलन विपरीत हो गया हो तो उसे किस संस्था से मदद लेनी पड़ेगी? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से मदद लेना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्न में से कौन सी रिपोर्ट विश्व बैंक द्वारा जारी नहीं की जाती? इसमें से कौन सा जो रिपोर्ट है विश्व बैंक जारी नहीं करता है? तो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट जारी करता है, ease of doing business report World Bank जारी करता था, लेकिन इसे बंद कर दिया गया है अब। ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट इसे भी world economic sorry World Bank जारी करता है। उसके बाद है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, इसे कौन जारी करता है? तो इसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है, इसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जबकि ए बी सी जो है इन तीनों रिपोर्ट को विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है T R by S E M कार्यक्रम का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो इसका संबंध है ग्रामीण युवाओं को रोजगार देने से, ग्रामीण युवाओं को रोजगार देने से इसका संबंध है। और इसे शुरू कब किया गया था? 1979 में इसे शुरू किया गया था। आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि 1979 में जो है किस पार्टी की सरकार थी केंद्र में। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, तो विचार कर लीजिए। भारत में नगद आरक्षित अनुपात कैश रिजर्व रेशियो तथा सांविधिक तरलता अनुपात वाणिज्यिक बैंकों द्वारा स्वयं निर्धारित किए जाते हैं, तो ये अब गलत है, स्वयं निर्धारित नहीं करता है। आरबीआई बताता है कि आपको कितना कैश रिजर्व रेशियो रखना है और एसएलआर कितना आपको करना है, ठीक है।
जब नगद आरक्षित अनुपात को बढ़ाया जाता है तब यह आवश्यक नहीं कि वाणिज्यिक बैंकों की साख सृजन क्षमता में कमी हो जाए। तो ये, ये आवश्यक है कि अगर बैंक के पास पैसा कम होगा तो नए शाखें नहीं खोल पाएंगे बैंक, ठीक है। तो बी वाला भी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। तो इसमें कोई भी ऑप्शन आपका सही नहीं है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सही है? तो देखिए कौन सा कथन आपके सही है। मसाला बॉन्ड्स भारतीय संस्थाओं द्वारा विदेशी बाजारों में जारी किए गए रुपये की देनदारियां हैं, तो बिल्कुल ठीक है। इसमें क्या होता है कि कोई भारतीय कंपनी है ब्रिटेन में जाकर जो बॉन्ड जारी करती है रुपये में जारी करती है और उसका पेमेंट भी आपके जो कंपनी देगी वो रुपये में ही देगी, ठीक है। उसके बाद है कि पांडा बॉन्ड गैर चीनी जारीकर्ता द्वारा जारी चीनी रेनमिनबी बॉन्ड है जिसे चीन में बेचा जाता है, तो बिल्कुल ठीक है। दोनों कथन आपके ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आपको याद रखना है कि जो रेनमिनबी है ये चीन का मुद्रा है। निम्नलिखित कारकों में से किसने भारत को विनिर्माण केंद्र बनने से रोका है? भारत को जो है विनिर्माण केंद्र बनने से इसमें से कौन सा आपके कारण जो है रोका है? तो एम एस एम ई के लिए अनुकूल शर्तें ये आपके नहीं रोकता है। उसके बाद है कि चीनी आयात के कारण भारत में विऔद्योगिकरण, जो चाइनीज वस्तुएं भारत में बने बनाया आ गया उसके कारण भारत में जो है उद्योग का विकास नहीं हुआ, मतलब भारत में जो है विऔद्योगिकरण हुआ, तो ये आपके ठीक है। सेवा क्षेत्र पर जोर इसका भी कारण है, ये भी कारण है। उसके बाद है कि व्यापार करने में आसानी का अभाव, भारत में व्यापार करने में बहुत ज़्यादा परेशानियां होती है बिजनेसमैन को, इस कारण से जो भारत में बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं इन्वेस्ट करना नहीं चाहती है। तो दो तीन चार आपके ठीक हो जाएगा। तो आपसे ठीक ऑप्शन पूछा है तो देख लीजिए ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी बेरोजगारी तकनीक में परिवर्तन के कारण होती है? तो इसमें से कौन सी जो बेरोजगारी है तकनीक में परिवर्तन के कारण होती है? तो संरचनात्मक बेरोजगारी जो है तकनीक में परिवर्तन के कारण होती है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मनुष्य के आहार नाल का कौन सा प्रमुख भाग नहीं है? मनुष्य के जो है आहार नाल का कौन सा प्रमुख भाग नहीं है? मुख गुहा है, अमाशय और आंत, ये तीनों आपके जो है मनुष्य के आहार नाल का प्रमुख भाग है, जबकि यकृत लीवर आपके नहीं है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है मेटाबॉलिक दर नियंत्रित किया जाता है, तो किसके द्वारा जो है मेटाबॉलिक दर नियंत्रित किया जाता है? तो थायराइड के द्वारा जो है मेटाबॉलिक दर नियंत्रित किया जाता है।
सेक्रेटिन हार्मोन स्रावित होता है तो कहाँ से स्रावित होता है? तो ग्रहणी से स्रावित होता है, ठीक है। सेक्रेटिन हार्मोन जो है ग्रहणी से स्रावित होता है, ड्यूडेनम से ड्यूडेनम से स्रावित होता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मानव मस्तिष्क में स्मरण क्षमता कहाँ होती है? मानव मस्तिष्क में जो है स्मरण क्षमता, याद करने की क्षमता कहाँ पर होती है? सेरिबेरम में, सेरिबेलम में, मध्य मस्तिष्क में, थैलेमस में, तो कहाँ पर होता है? तो सेरिब्रम में होता है, ठीक है, सेरिब्रम में होता है। और आपको याद रखना है कि सेरिब्रम में ही जो है, सेरिब्रम के माध्यम से जो है मनुष्य की चेतना, तर्क, स्मरण क्षमता तथा बुद्धि का केंद्र जो है सेरिब्रम ही होता है मनुष्य का, ठीक है। तो इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्नलिखित में से कौन एक यूकैरियोटिक जीव का उदाहरण नहीं है? इसमें से कौन जो है यूकैरियोटिक जीव का उदाहरण नहीं है? तो इसमें देखिए मानव, ईस्ट, शैवाल, ये सारे आपके यूकैरियोटिक जीव का उदाहरण है, जबकि जीवाणु जो है प्रोकैरियोटिक जीव का उदाहरण है, जीवाणु और नीलहरित शैवाल, ठीक है। शरीर की समन्वय प्रणाली है, शरीर की जो है समन्वय प्रणाली कौन है? तंत्रिका तंत्र या तंत्रिका और अंतःस्रावी तंत्र, ये दोनों में कौन होगा? आप सब लोग सोच के बताइए, ये दोनों में कौन होगा? तो आपको याद रखना है तंत्रिका और अंतःस्रावी तंत्र, ठीक है, जो शरीर के समन्वय प्रणाली को रेगुलेट करता है। नेक्स्ट पॉइंट है, निम्नलिखित में से किन पदार्थों के कारण जल में अस्थायी कठोरता होती है? निम्नलिखित में से किन पदार्थों के कारण जो है जल में अस्थायी कठोरता होती है? तो मैग्नीशियम और कैल्शियम के कारण, ठीक है, मैग्नीशियम और कैल्शियम के कारण। तो एक और दो हो जाएगा, तो एक और दो किसमें है? तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जल में अस्थायी कठोरता जो है कैल्शियम एवं मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट एवं कार्बोनेट लवणों के कारण होती है, इतना आपको याद रखना है। सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है, तो सम्मिलित कर लीजिए, एक बार पढ़ लीजिए। सूची एक में दिए गए ईंधनों के नाम का मिलान सूची दो में उनके प्रमुख रासायनिक गुणों के गुणों से करना है, तो कर लीजिए। वाटर गैस, वाटर गैस जो है, वाटर गैस में क्या होता है? तो वाटर गैस में कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन होता है। नेचुरल गैस में क्या होता है? तो मीथेन और इथेन होता है। सीएनजी में मीथेन है, जबकि एलपीजी जिस पर आप खाना बनाते हैं उसमें ब्यूटेन और प्रोपेन है, ब्यूटेन और प्रोपेन है। तो चार तीन एक दो, चार तीन चार तीन एक दो, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मानव शरीर में अधिकतम मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन है? तो ऑक्सीजन है। कितना परसेंट है? सिक्सटी फाइव परसेंट है। सबसे कम क्या है? तो फास्फोरस है, वन पॉइंट वन परसेंट है। तरंग दैर्ध्य का एसआई मात्रक क्या है? तरंग दैर्ध्य का जो है एसआई मात्रक क्या होता है? तो मीटर होता है, ठीक है, मीटर होता है तरंग दैर्ध्य का एसआई मात्रक। तेज धावकों की मांसपेशियों में निम्नलिखित में से किसके संचयन से ऐंठन आ जाती है? बहुत ही अच्छा सवाल है, सोचिए आप लोग। तेज धावकों की मांसपेशियों में निम्नलिखित में से किसके संचयन से ऐंठन आ जाती है? तो आपको याद रखना है लैक्टिक अम्ल के संचयन से जो है ऐंठन आ जाती है, तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। लिखित में से किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? निम्नलिखित में से जो है किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? तो गोल्जी काय से बनता है, ठीक है, गोल्जी काय से बनता है अथवा अंतर्द्रव्यी जालिका से भी बनता है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? रासायनिक परिवर्तन किसे बोला जाता है? जैसे कि यहाँ पर समझिए कि दूध था, दूध को दही में परिवर्तित कर दिया गया, ठीक है। अब जो है दही से आप दूध को बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं। इसको क्या बोला गया? रासायनिक परिवर्तन बोला गया है। लेकिन क्वेश्चन में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, ठीक है। शरीर में भोजन का पाचन ये आपके रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। अगर आप खाना खा लिए और आपको खाना पच गया और उस खाने को आप दोबारा भोजन में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। उसके बाद है कि लोहे में जंग लगना, ठीक है। जबकि आपको ध्यान रखना है कि जल का जलवाष्प में परिवर्तन ये रासायनिक परिवर्तन नहीं है। जल से जलवाष्प को आप बना सकते हैं और जलवाष्प से वापस जो है उसे आप जल में बदल सकते हैं। तो जो सी ऑप्शन हो जाएगा ये रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है। यदि कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है तो उस पर किया गया कार्य है, उस पर शून्य है, निर्धारित नहीं किया जा सकता है, सकारात्मक है, नकारात्मक है। तो आपको याद रखना है शून्य है, ठीक है, शून्य है। जब लघु पथ शॉर्ट सर्किट की दशा घटित होती है तो परिपथ में धारा शून्य हो जाती है, अस्थिर बनी रहती है, पर्याप्त रूप से बढ़ती है, यादृच्छिक रूप से परिवर्तित हो होती रहती है। तो जब शॉर्ट सर्किट होता है तो आप देखते हैं बहुत कस के चिंगारी फेंकता है, तो उसका मतलब क्या हो कि दो जो एनर्जी था वो आपके जुट गया, इसका मतलब है कि पर्याप्त रूप से जो है बढ़ जाता है क्या, परिपथ में धारा। उसके कारण कस के आप देखिए बहुत कस के जो है ना चिंगारी पैदा होगा। इसका मतलब क्या है कि जो आपके जो भी जहाँ पर शॉर्ट सर्किट हुआ था, मान लीजिए दो तार में हुआ था, वो दोनों का जो पावर था आपस में क्या हो गया, जुट गया, तो परिपथ में जो धारा क्या हो जाता है वो बढ़ जाता है। ठीक है, तो पर्याप्त रूप से जो है बढ़ती है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच न्यूनतम दूरी होनी चाहिए, तो कितनी होनी चाहिए, सत्रह मीटर। ठीक है, सत्रह मीटर आपके होनी चाहिए, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि विरंजक चूर्ण और डीडीटी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सही है। तो विरंजक चूर्ण और डीडीटी के बारे में आपको याद रखना है, ये दोनों जो है क्लोरीन यौगिक है, दोनों जो है क्लोरीन यौगिक है। निम्न में से कौन सा गुण ध्वनि तरंग में विद्यमान नहीं है? इसमें से कौन सा जो गुण है ध्वनि तरंग में विद्यमान नहीं है? तो जो ध्रुवण है ये आपके विद्वान नहीं है। और ध्रुवण के बारे में याद रखिएगा कि जो ध्रुवण है ये आपके प्रकाश में उपलब्ध है। ठीक है, ये आपके जो है प्रकाश तरंग में होता है, ना कि ध्वनि तरंग में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है कि उपस्थि कार्टिलेज निम्नलिखित में से किस में नहीं पाया जाता है? जो कार्टिलेज है किस में नहीं पाया जाता है? कंठ में पाया जाता है, नाक में पाया जाता है, कान में पाया जाता है, जबकि मूत्राशय में जो है कार्टिलेज पाया नहीं जाता है। ठीक है, मूत्राशय में जो है कार्टिलेज नहीं पाया जाता है। निम्नलिखित में से किसकी कोई इकाई नहीं है? इसमें से किसका जो है कोई इकाई नहीं है? इसे घनत्व है, इसका इकाई क्या होता है? तो किलोग्राम प्रति मीटर स्क्वायर इसका इकाई होता है। विस्थापन का क्या होता है? तो मीटर होता है। दाब का क्या होता है? तो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर अथवा पास्कल होता है, जबकि सापेक्षित घनत्व का जो है कोई भी इकाई नहीं होता है। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? बहुत ही अच्छा सवाल है। जो एस्कॉर्बिक एसिड है इसे क्या बोला जाता है? तो विटामिन सी बोला जाता है। रेटिनॉल को विटामिन ए बोला जाता है। थायमिन को क्या बोला जाता है? तो विटामिन बी वन बोला जाता है। जबकि विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? तो राइबोफ्लाविन है, राइबोफ्लाविन है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा लौह अयस्क है? इसमें से देखिए आपके कौन आपके लौह अयस्क है, तो जो सीड राइट है ये आपके लौह अयस्क है। सीड राइट जो है क्या है? लौह अयस्क है। डोलोमाइट के बारे में याद रखिएगा कि यह एक जो है निर्जल कार्बोनेट खनिज है जो कैल्शियम जो कैल्शियम मैग्नीशियम कार्बोनेट से बना होता है। कैल्शियम मैग्नीशियम कार्बोनेट का बना होता है। तो आपको याद रखना है कि लौह अयस्क कौन है, तो सीड राइट है। उसके बाद है कि कैलामाइन, कैलामाइन खाली स्थान का एक अयस्क है। कैलामाइन जो है किसका एक अयस्क है? तो जस्ता का एक अयस्क है, जस्ता का एक अयस्क है, ठीक है। उसके बाद है कि वह तत्व जो रक्त में नहीं पाया जाता है, तो रक्त में क्या नहीं पाया जाता है? लोहा पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है, क्रोमियम पाया जाता है, जबकि तांबा जो है रक्त में नहीं पाया जाता है, ठीक है। रक्त का पीएच मान कितना होता है आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। रक्त का पीएच मान कितना होता है आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। उसके बाद है कि पौधे के किस हिस्से से हल्दी प्राप्त की जाती है जो आमतौर पर रंग और एंटीसेप्टिक के रूप में इस्तेमाल की जाती है। बहुत ही अच्छा सवाल है। ये जड़ है या तना? आप लोग तो यहाँ पहुँच गए होंगे, ठीक है। तो आपको याद रखना है जो हल्दी है क्या है? तना है। हल्दी क्या है? तना है। आलू क्या है? तना है, ठीक है। हल्दी क्या है? तना है। आलू तना है। उसके बाद शकरकंद जड़ है। उसके बाद मूली वो भी क्या है? जड़ है। गजरा जड़ है। इस प्रकार से आपको याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के अनुसार नई अखिल भारतीय सेवा की शुरुआत की जा सकती है, तो किसके द्वारा किया जा सकता है? राज्यसभा के द्वारा, ठीक है, राज्यसभा के द्वारा किया जा सकता है अनुच्छेद 312 के तहत, अनुच्छेद 312 के तहत। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस बाद, बाद का मतलब होता है केस, किस केस में सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया कि मूल अधिकार एवं नीति निर्देशक तत्व एक दूसरे के पूरक हैं? फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी जो है एक दूसरे के पूरक हैं। ये कब इसका डिसीजन आता है? तो मिनर्वा मिल्स केस में ये फैसला आता है कि फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी एक दूसरे के पूरक हैं 1980 में, ठीक है, 1980 में। और साथ ही आपको ध्यान रखना है कि जो केशवानंद भारती केस है ये कब आता है? 1973 में। और केशवानंद भारती केस में जो है बेसिक स्ट्रक्चर की अवधारणा आता है। फिर से बोलते हैं, बेसिक स्ट्रक्चर की जो अवधारणा है केशवानंद भारती केस में ही आता है।
देश में सबसे पहले किस राज्य के चुनावों में ईवीएम का प्रयोग किया गया? बहुत ही अच्छा सवाल है। देश में सबसे पहले किस राज्य के चुनावों में जो है ईवीएम का प्रयोग किया गया था? तो सबसे पहले ईवीएम का प्रयोग जो है केरल राज्य में किया गया था। अब कब किया गया था? उन्नीस सौ बिरासी में। उन्नीस सौ बिरासी में किया गया था। राष्ट्रीय आपात के उद्घोषणा के समय संसद निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है? बहुत ही ये अच्छा सवाल है कि राष्ट्रीय आपात के उद्घोषणा के समय संसद निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत जो है राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है? तो अनुच्छेद 250 के तहत बना सकती है। निम्न में से कौन अंतरिम सरकार में शामिल नहीं था? अंतरिम सरकार कब बनता है? 1946 में बनता है। तो कौन जो है अंतरिम सरकार में शामिल नहीं था? सी राजगोपालाचारी शामिल थे, जगजीवन राम ये भी आपके शामिल थे, जबकि श्यामा प्रसाद मुखर्जी और बी आर अंबेडकर ये आपके शामिल नहीं थे। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। भारतीय संविधान में निम्न में से किन पदों का किन पदों का नहीं है उल्लेख? भारत के संविधान में जो है जो ऑप्शन दिया गया इसमें से किस पद का उल्लेख नहीं किया गया है? तो कैबिनेट का तो उल्लेख किया गया है, आपको याद होगा अनुच्छेद तीन सौ बावन, ठीक है। उसके बाद है लाभ का पद, इसका भी उल्लेख किया गया है अनुच्छेद एक सौ दो में किया गया है, ठीक है। बजट का उल्लेख कहीं पर भी नहीं किया गया है और जो फेडरल है इसका भी उल्लेख कहीं पर भी किया नहीं गया है, ठीक है। तो आपको याद रखना है सी और डी गलत हो गया तो एक से अधिक ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के समवर्ती सूची में नहीं है? आपराधिक प्रक्रिया, बिजली, पुरातात्विक स्थल, ये तीनों आपके समवर्ती सूची में है, जबकि सार्वजनिक व्यवस्था जो है राज्य सूची का विषय है। समवर्ती सूची में वर्तमान में कितने विषय हैं? तो बावन विषय हैं वर्तमान में। पहले कितने थे? तो 47 विषय शामिल थे। और आपको याद रखना है कि बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के माध्यम से जो है पाँच, जो पांच आपके विषय था वो राज्य सूची में था, उसे समवर्ती सूची में ट्रांसफ़र कर दिया गया। उसके बाद जो है उसमें कितना हो गया? तो सैंतालीस और पाँच बावन हो गया, ठीक है। इसे नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कौन कौन था? तो शिक्षा, वन, नापतौल, वन्यजीव एवं पक्षियों का संरक्षण, न्याय का प्रशासन आपके शामिल था। नेक्स्ट पॉइंट है कि केंद्र राज्य वित्तीय संबंध का उपबंध संविधान के किस भाग में किया गया है? तो संविधान के भाग बारह में किया गया है, अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से दो सौ अड़सठ से जो है दो सौ तिरानवे तक, ठीक है, अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से दो सौ तिरानवे तक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण नहीं करता है? इसमें से कौन जो है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण नहीं करता है? केंद्रीय मंत्री करते हैं, राज्यपाल भी करते हैं और महान्यायवादी भी करते हैं, जबकि लोकसभा के अध्यक्ष नहीं करते हैं। ठीक, निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश पर केंद्र द्वारा राज्यों को वैधानिक अनुदान दिए जाते हैं? तो किसकी सिफारिश पर? तो वित्त आयोग के सिफारिश पर जो है केंद्र द्वारा राज्यों को वैधानिक अनुदान दिए जाते हैं। वित्त आयोग का संबंध अनुच्छेद दो सौ अस्सी से है। नीति आयोग की स्थापना कब होता है? तो एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो भारत के प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। निम्न में से कौन भारत में सरकार के संसदीय स्वरूप की विशेषता को व्यक्त करता है? तो कौन व्यक्त करता है? आप सभी लोग सोच के बताइए, वीडियो को पॉज कीजिए और इसका आंसर बताइए। निम्न में से कौन जो है भारत में सरकार के संसदीय स्वरूप को, स्वरूप की विशेषता को व्यक्त करता है? तो आपको याद रखना है कार्यपालिका का विधायिका के प्रति उत्तरदायित्व होना, ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आपको याद रखना है कि विधायिका से ही जो है कार्यपालिका के लिए चुने जाते हैं, विधायिका से ही जो है कार्यपालिका के लिए चुने जाते हैं। संसद की अस्थायी समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो संसद के अस्थायी समिति में जो है इकतीस मेंबर होते हैं, इकतीस मेंबर होते हैं। इसमें लोकसभा के इक्कीस मेंबर और राज्यसभा के दस मेंबर होते हैं। लोक लेखा समिति में कितने मेंबर होते हैं? तो बाईस मेंबर होते हैं, पंद्रह लोकसभा से और सात आपके राज्यसभा से। प्राकलन समिति में कितने मेंबर होते हैं? तो प्राकलन समिति में जो है तीस मेंबर होते हैं, ठीक है, और तीसों के तीसों आपके लोकसभा से होते हैं। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य की विधानसभा की सीटों की संख्या सर्वाधिक है? जो ऑप्शन दिया गया उसमें जो पश्चिम बंगाल है, पश्चिम बंगाल में दो सौ चौरानवे सीट है, बिहार में दो सौ तैंतालीस सीट है, उसके बाद है तमिलनाडु दो सौ चौंतीस सीट है, मध्य प्रदेश दो सौ तीस सीट है। तो सबसे अधिक सीट कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में है, तो ए इसका राइट आंसर आंसर हो जाएगा। यूपी में कितना सीट है? तो चार सौ तीन आपके विधानसभा का सीट है यूपी में। उसके बाद है कि भारत में निर्वाचन के संदर्भ में वीवीपैट का सही पूरा शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? जो वीवीपैट है इसका फुल फॉर्म आप सभी को बताना है, लगातार आप लोग न्यूज में सुनते भी होंगे। वीवीपैट जब भी चुनाव आता है, वीवी जो वीवीपैट चर्चा में आ जाता है। तो वीवीपैट का फुल फॉर्म क्या होता है इसके बारे में आपको बताना है। Voter verifiable paper audit trail होता है। Voter verifiable paper audit trail जो है वीवीपैट का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है कि 1919 में दरभंगा महाराज के विरुद्ध किसानों को किसने संगठित किया था? तो किसके द्वारा संगठित किया गया था? ये संगठित संगठित किया गया था स्वामी विद्यानंद के द्वारा। स्वामी विद्यानंद के द्वारा आपके संगठित किया गया था। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन था? बहुत ही अच्छा सवाल है। मौर्य काल में जो है शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन था? तो तक्षशिला था। तक्षशिला वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। नालंदा विश्वविद्यालय आपको याद रखना है गुप्त काल में प्रसिद्ध था, जबकि विक्रमशिला, जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है, पाल वंश के शासनकाल में प्रसिद्ध था। किसके सुझाव पर बिहार में गोलघर का निर्माण की निर्माण हुआ? तो आपको याद रखना है जॉन शोर के सुझाव पर जो है, जॉन शोर के सुझाव पर बिहार में, बिहार के पटना में की जगह, बिहार के पटना में जो है गोलघर का निर्माण किया गया था अनाज रखने के लिए। गोलघर का निर्माण कब हुआ? तो सत्रह सौ चौरासी में होता है। सत्रह सौ चौरासी में जो है गोलघर का निर्माण होता है पटना में। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि पटना में जो है भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था की स्थापना किसने की? पटना में जो है भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था की स्थापना किसने की, किसके द्वारा किया गया? तो भूपेंद्र नाथ दत्त के द्वारा किया गया। भूपेंद्र नाथ दत्त के द्वारा किया गया है। बिहार की कौन सी नदी कैमूर के पठार को छोटा नागपुर के पठार से अलग करती है? यहाँ पर देखिएगा, इधर आपके कैमूर का पठार है, ठीक है, ये कैमूर का पठार है और इधर आपके छोटा नागपुर का पठार है। तो इन दोनों को कौन सी नदी आपके अलग करती है? तो याद रखना है सोन नदी, ठीक है, सोन नदी। सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है सोन नदी और पटना के पास जाके गंगा में मिल जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नाटक बिहार में प्रचलित नहीं है? जाट जट्टिन प्रचलित है, डोमकच, समा चकेवा, विदेशिया, ये चारों आपके बिहार में प्रचलित है। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आपसे पूछा गया कि कौन आपके प्रचलित नहीं है, तो इसमें आपके कोई भी आपके गलत नहीं है, ठीक है, सारे के सारे आपके सही है। तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए बिहार में सिंचाई के लिए किस साधन का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। बिहार में सिंचाई के लिए जो है किस साधन का प्रयोग किया जाता है? तो नलकूप का भी प्रयोग किया जाता है, तालाब, नाहर, सुलिस सुलिस गेट, इन सभी का प्रयोग किया जाता है। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। अगर क्वेश्चन ये पूछ दे कि बिहार में सर्वाधिक सिंचाई किस साधन किस साधन का प्रयोग करके होता है तो नलकूप हो जाएगा, ठीक है। बिहार में सर्वाधिक सिंचाई जो है नलकूप के माध्यम से होता है। यहाँ पर पूछा गया कि सिर्फ कि बिहार में जो सिंचाई किस किस माध्यम से होता है ये पूछा गया है आपसे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि सदाकत आश्रम की स्थापना की थी। तो जो सदाकत आश्रम है इसकी स्थापना पटना में होता है मजरुल हक के द्वारा 1921 में, 1921 में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है निम्नलिखित में से कौन 1934 में गठित कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित नहीं थे? तो इसमें कौन जो है आपके हैं कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित नहीं है? तो सुभाष चंद्र बोस जो है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन है? तो आचार्य नरेंद्र देव है। और इसके महासचिव कौन है? तो जयप्रकाश नारायण, ठीक है, जयप्रकाश नारायण है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रारंभिक मध्यकाल में बिहार का क्षेत्र किसके बीच संघर्ष का अखाड़ा बना रहा? बहुत ही अच्छा सवाल है, ध्यान रखिएगा। प्रारंभिक मध्यकाल, प्रारंभिक मध्यकाल में जो है बिहार का क्षेत्र किसके बीच संघर्ष का अखाड़ा बना रहा? मराठा तो बहुत ही बाद में आता है, उसके बाद अंग्रेज ये भी बहुत ही बाद में आता है, तो आपके तीनों गलत हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बंगाल और दिल्ली, ठीक है, बंगाल और दिल्ली इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है ऑटोबायोग्राफिक राइटिंग्स पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? बहुत ही अच्छा सवाल है। ऑटोबायोग्राफिक राइटिंग्स पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो जो बुक है किसके द्वारा लिखा गया है? तो लाला लाजपत राय के द्वारा लिखा गया है, लाला लाजपत राय के द्वारा लिखा गया है। निम्नलिखित में से कौन जो है बिरसा मुंडा के आदर्श में शामिल नहीं है? आचरण की शुद्धता शामिल है, एकेश्वरवाद, आत्म सुधार शामिल है, जबकि अहिंसा जो है आपके शामिल नहीं था, अहिंसा जो आपके शामिल नहीं था, तो आपको याद रखना है डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के राजगीर परगना के कौन से स्थानीय नेता ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के आंदोलन में स्वयं को राजा घोषित किया? तो किसके द्वारा घोषित किया गया था? हैदर अली खान के द्वारा, हैदर अली खान के द्वारा। और आपको याद रखना कि जगदीशपुर में जो है कुंवर सिंह के द्वारा नेतृत्व प्रदान किया गया था, जगदीशपुर में जो है कुंवर सिंह के द्वारा नेतृत्व प्रदान किया गया था। अंग्रेजों एवं डचों के मध्य हुए किस युद्ध के बाद डचों का भारत में अंतिम रूप से पतन हो गया? तो बेदरा के युद्ध में, ठीक है, बेदरा के युद्ध में, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये हुआ कब था? तो 1759 में हुआ था, ठीक है, 1759 में हुआ था। वांडीवास का युद्ध 1760 में हुआ था।
किसके किसके बीच में? तो अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में, ठीक है, अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में हुआ था। पुर्तगालियों ने अपनी दूसरी फैक्ट्री कहाँ स्थापित की या कहाँ बनाई? तो आपको याद रखना है कि जो पहली फैक्ट्री है 1503 में कोचिंग में बनाता है, 1503 में जो है कोचिंग में बनाता है, जबकि 1505 में जो है कन्नूर में बनाता है, 1505 में जो है कन्नूर में बनाता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सूरत की संधि किनके मध्य हुई थी? बहुत ही अच्छा सवाल है। सूरत की संधि जो है किसके किसके बीच में हुआ था? तो अंग्रेज तथा रघुनाथ राव के बीच में हुआ था। अंग्रेज एवं रघुनाथ राव के बीच में हुआ था। कब हुआ था? तो 1775 में होता है, 1775 में होता है। अंग्रेजों द्वारा भारतीय रियासतों के प्रति अपनाई गई अधीनस्थ संघ की नीति का काल था। तो यह काल था अठारह से 1935 तक, ठीक है। इसमें जो रियासत थे उनसे अंग्रेजों के द्वारा बढ़िया संबंध बनाया गया। नेक्स्ट पॉइंट है कि बुनकरों की हड्डियों से, बुनकरों की हड्डियों से जो है भारत की भूमि सफ़ेद हो गई। उपयुक्त कथन निम्न में से किसका है? जो कथन है आपके लॉर्ड विलियम बेंटिंक का कथन है। जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक है इसका शासनकाल 1828 से जो है 1835 तक रहता है। बेंटिंक के बारे में याद रखिएगा कि बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल और भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन है? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक है। सती प्रथा पर रोक जो है लॉर्ड विलियम बेंटिंक लगाता है अठारह सौ उनतीस में राजा राम रा, राजा राम मोहन राय के प्रयास से, ठीक है, राजा राम मोहन राय के प्रयास से। उसके बाद है कि महालबाड़ी भूराजस्व व्यवस्था को निम्न में से किसने प्रारंभ किया? तो ये प्रारंभ किया गया था हॉट मैकेंजी के द्वारा, हॉट मैकेंजी के द्वारा। और आपको याद रखना है कि जो व्यवस्था था मध्य प्रांत, उत्तर प्रदेश और पंजाब के क्षेत्र में लागू था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद ब्रिटिश सरकार ने भारतीय फौज के नवगठन के लिए किस आयोग का गठन किया था? तो पील आयोग का गठन किया था, पील आयोग का गठन किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के किस नेता की गिरफ्तारी उनके मित्र के विश्वासघात के कारण संभव हुई? तो तात्या टोपे के, ठीक है, तात्या टोपे के। और जो विश्वासघात किया गया था मानसी के द्वारा किया गया था। पागलपंथी विद्रोह कहाँ हुआ था? तो जो पागलपंथी विद्रोह है ये बंगाल में हुआ था। और कब हुआ था? तो 1813 से 1831 के बीच में जो है पागलपंथी विद्रोह हुआ था। इसका नेतृत्व जो है कौन प्रदान कर रहा था? तो करमसा, करमसा जो है इसका नेतृत्व प्रदान कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा का गठन किस वर्ष किया? तो जो आत्मीय सभा है इसका गठन 1815 में किया गया। जो ब्रह्म समाज है इसका स्थापना 1828 में किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुलामगिरी पुस्तक के लेखक निम्न में से कौन थे? तो जो गुलामगिरी बुक है इसके राइटर का नाम है ज्योतिबा फूले। ज्योतिबा फूले इसके राइटर का नाम है। भारत में किस गवर्नर जनरल के द्वारा सबसे पहले प्रेस सेंसरशिप लागू की गई थी? तो सबसे पहले जो प्रेस सेंसरशिप लागू किया गया था लॉर्ड वेलेजली के द्वारा 1799 में। जो वेलेजली इसका शासनकाल के बारे में याद रखिएगा सत्रह सौ अंठानवे से 1805 तक रहता है। सत्रह सौ अंठानवे से जो है 1805 तक रहता है। जो लॉर्ड लिटन है इसके द्वारा 1878 में जो है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया जाता है, जिसे वापस कौन ले लेता है? तो लॉर्ड रिपन अठारह सौ बिरासी में वापस ले लेता है। इंडियन लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो शिशिर कुमार घोष के द्वारा किया गया 1875 में, ठीक है। 1875 में जो है शिशिर कुमार घोष के द्वारा किया गया और इसका उद्देश्य था कि भारत की जो जनता है उसमें राष्ट्रवाद की भावना जगाना इसका उद्देश्य था। यदि हम यदि वर्ष में हम एक बार मेढक की तरह टर्राएंगे तो हमें कुछ नहीं मिलेगा, ये जो किसका कथन है? जो कथन है यदि वर्ष में हम एक बार मेढक की तरह टर्राएंगे तो हमें कुछ नहीं मिलेगा, ये किसका कथन है? तो बाल गंगाधर तिलक का ये कथन है, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक का कथन है। पंजाब हिंदू सभा की स्थापना हुई तो पंजाब हिंदू सभा की स्थापना 1919 में हुई और पंजाब हिंदू महासभा की स्थापना किसके द्वारा किया गया है? तो बी एन मुखर्जी तथा लालचंद्र के द्वारा किया गया है। किसने क्रिप्स प्रस्तावों को उत्तर दिनांकित चेक कहा था? तो किसके द्वारा बोला गया था? महात्मा गांधी जी के द्वारा बोला गया था। यहाँ पर आप समझिएगा कि अगस्त प्रस्ताव कब आया था? 1940 में अगस्त प्रस्ताव आया था। क्रिप्स 1942 में आता है। उसके बाद है बेबेल 1945 में आता है। कैबिनेट 1946 में आता है और माउंट बेटन उन्नीस सौ सैंतालीस में आता है। माउंट बेटन उन्नीस सौ सैंतालीस में आता है। जब क्रिप्स मिशन भारत में आता है तो कांग्रेस की तरफ से वार्ताकार कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू और मौलाना आज़ाद थे, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू और मौलाना आज़ाद थे। 1916 के लखनऊ अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक साथ आए। इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो इसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजुमदार के द्वारा किया गया है, ठीक है। एनी बेसेंट कांग्रेस के अध्यक्ष कब बनती है? तो 1917 में कलकत्ता अधिवेशन में बनती है, जो कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष होती हैं।
प्रायद्वीपीय भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली नदियों का उत्तर से दक्षिण का सही क्रम क्या है? ठीक है, तो सबसे पहले आपको याद रखना है महानदी, उसके बाद गोदावरी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, उसके बाद कावेरी और नीचे में आपकी है बेगई। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग मैप में देख लीजिएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारत में सर्वाधिक बृहद क्षेत्र में कौन से वन पाए जाते हैं? भारत में जो है सर्वाधिक बृहद क्षेत्र में कौन से वन पाए जाते हैं? तो उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के चार बड़े राज्यों को अवरोही क्रम में, अवरोही क्रम में आपको बताना है। ठीक है, तो सबसे बड़ा कौन है? अवरोही क्रम मतलब अवरोही मतलब कि बड़ा से छोटा की तरफ। ठीक है, तो सबसे बड़ा कौन है? राजस्थान है, उसके बाद मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है और उत्तर प्रदेश है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में सर्वाधिक लवणीय मृदा वाला क्षेत्र किस राज्य में है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा कि भारत में सर्वाधिक लवणीय मृदा वाला क्षेत्र किस राज्य में है? तो गुजरात में है, गुजरात में है। अगर पूछा जाएगा कि भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा वाला क्षेत्र कौन है, क्षारीय मृदा वाला, तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा। जबकि अगर बोला जाएगा लवणीय मृदा वाला तो गुजरात हो जाएगा। भारतीय मौसम वेधशाला एवं संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय मौसम वेधशाला एवं संस्थान जो है पुणे में स्थित है। जबकि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग कहाँ स्थित है? तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग जो है नई दिल्ली में स्थित है। निम्न में से कौन सा मिलान आपके सही सुमेलित नहीं है? तो देख लीजिए आपके कौन सही सुमेलित नहीं है। सिंगरौली कोयला, कोरापुट बॉक्साइड, उसके बाद है डल्ली राजहरा लौह अयस्क, चित्रदुर्ग क्षेत्र मैग्नीज। तो आपके चारों के चारों पॉइंट आपके सम्मिलित है, इसमें से कोई भी आपके गलत नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। भारत का सबसे पश्चिम बिंदु गौरमोता गुजरात कितने डिग्री देशांतर पर स्थित है? तो अड़सठ डिग्री सात मिनट देशांतर पर स्थित है। ठीक है, और आपको याद रखना है कि ये तो आपको हो गया पश्चिम बिंदु। पूर्वी बिंदु कौन है? तो जो पूर्व जो पूर्वी बिंदु है ये आपके किबुतु है, किबितु ये कहाँ स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और आपको याद रखना है कि संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट, ठीक है, संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काराकोरम, लद्दाख एवं जास्कर श्रेणी निम्न में से किस हिमालय के अंतर्गत आते हैं? तो सबसे ऊपर में आपके काराकोरम हो गया, उसका नीचे लद्दाख है, जास्कर है। ये तीनों जो है किस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? तो आपको याद रखना है ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आते हैं। जबकि ग्रेट हिमालय के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं? एवरेस्ट और कंचनजंगा। एवरेस्ट नेपाल में है, कंचनजंगा आते हैं। मध्य या लघु हिमालय के अंतर्गत जो है पीर पंजाल और धौलाधर आपके आते हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के अंडमान निकोबार में स्थित नारकोडम ज्वालामुखी प्रकार की है, सक्रिय है, प्रसुप्त है, मृत है, अति सक्रिय है। तो आपको याद रखना है प्रसुप्त है, ये कभी भी आपके फट सकता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि एक और है बैरन द्वीप पर, ठीक है, बैरन द्वीप पर एक ज्वालामुखी स्थित है। इसके बारे में आपको याद रखना है कि ये सक्रिय ज्वालामुखी है। ये क्या है? सक्रिय ज्वालामुखी है बैरन द्वीप, ठीक है। जो बैरन द्वीप पर आपके ज्वालामुखी स्थित है वो सक्रिय ज्वालामुखी है। उसके बाद है कि मिसिसि-, मिसिसिपी डेल्टा किसका उदाहरण है? मिसिसिपी डेल्टा किसका उदाहरण है? तो अंगुलित या पंजाकार डेल्टा का उदाहरण है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चापाकार, जो चापाकार डेल्टा है इसका उदाहरण कौन-कौन सी नदी है? तो गंगा है, ब्रह्मपुत्रा है, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा है और एक नील नदी है, ठीक है, नील नदी है जो दुनिया की सबसे लंबी नदी है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, सॉरी ए नहीं, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंगुलित या चप, अब अंगुलित या पंजाकार डेल्टा, अंगुलित या पंजाकार डेल्टा। जबकि चापाकार डेल्टा में कौन कौन आता है? गंगा, ब्रह्मपुत्रा और नील नदी आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्न में से कौन जो है पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति नहीं है? इसमें से कौन जो है पवन द्वारा स्थलाकृति नहीं है? तो छत्रक शैल, यारडांग, लोएस, ये तीनों आपके पवन द्वारा निर्मित है। जबकि भेड़शिला, जो भेड़शिला देख रहे हैं इसका निर्माण हिमानी से होता है, इसका निर्माण जो है हिमानी से होता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह एक ज्वारीय बंदरगाह है? बहुत ही अच्छा सवाल है। कौन सा बंदरगाह जो है एक ज्वारीय बंदरगाह है? तो कांडला है, कांडला के बाद हल्दिया, हल्दिया के बाद आपके कोलकाता। जो तीनों बंदरगाह है ये क्या है? ज्वारीय बंदरगाह है। जबकि पारादीप, तूतीकोरम और मुंबई, इसके बारे में याद रखिएगा कि ये प्राकृतिक बंदरगाह है। ये तीनों जो है प्राकृतिक बंदरगाह है। उसके बाद चेन्नई बंदरगाह के बारे में याद रखिएगा कि चेन्नई जो है भारत का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह है। सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह कौन है? तो चेन्नई बंदरगाह है। साथ ही जो विशाखापट्टनम, उसके बारे में याद रखिएगा कि विशाखापट्टनम भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। विशाखापट्टनम जो है भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। डॉल्फिन जो रेंज है ये आपके विशाखापट्टनम जो बंदरगाह है वहीं स्थित है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि थाल घाट किन दो नगरों को आपस में जोड़ता है? जो थाल घाट है किन दो नगर को आपस में जोड़ता है? तो मुंबई को नासिक को जोड़ता है, ठीक है। मुंबई से जो है नासिक को जोड़ता है। जबकि जो पाल घाट है ये मुंबई से पुणे को जोड़ता है। ऊपर में आपके थाल है और नीचे में आपके पाल है। जो पाल है मुंबई को पुणे से जोड़ता है, जो थाल है मुंबई को नासिक से जोड़ता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि पश्चिमी घाट की निम्नांकित पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम क्या होगा? उत्तर से दक्षिण जो है सही क्रम क्या होगा? तो सबसे दक्षिण में कौन है? तो इलायची की पहाड़ी है सबसे दक्षिण में। नीलगिरी की पहाड़ी, नीलगिरी की पहाड़ी यहाँ है, ठीक है। उसके बाद बीच में जो है अन्नामलाई की पहाड़ी है। तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, ए ऑप्शन जो है ठीक है। उसके बाद है कि शेषाचलम पहाड़ियाँ जो कि भारत के जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत आती है, किस राज्य में स्थित है? आप सभी लोग बताइए। वीडियो पॉज कीजिए और इसके बारे में सोच के बताइए। शेषाचलम पहाड़ियाँ जो कि भारत के जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत आती है, किस राज्य में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। उसके बाद है लिम्बू जनजाति किस राज्य में निवास करती है? जो लिम्बू जनजाति है इसका निवास सिक्किम है, ठीक है। सिक्किम में और कौन कौन सी जनजातियाँ पाई जाती है? भूटिया, लेप्चा, तवांग, ये सारे आपके सिक्किम में पाई जाती है। प्रथम लोक अदालत की स्थापना निम्नलिखित में से किस राज्य में हुई? तो प्रथम लोक अदालत की स्थापना उन्नीस सौ बिरासी में गुजरात में होता है, ठीक है, गुजरात में होता है। तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा।
उसके बाद करंट शुरू हो जाता है कि ब्यूटीफुल थिंग्स, ब्यूटीफुल थिंग्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो हंटर बिडेन है। हंटर बिडेन जो है ब्यूटीफुल थिंग्स पुस्तक के लेखक हैं। हाल ही में जारी किस देश को वैश्विक अल्पसंख्यक सूचकांक में पहला स्थान मिला है? तो पहला स्थान भारत को मिला है। इसे दोबारा देखिएगा कि हाल ही में जारी किस देश को वैश्विक जनसंख्या सूचकांक में पहला स्थान मिला है? तो भारत को पहला स्थान दिया गया है। किस संस्था ने वैश्विक जल संसाधनों की स्थिति रिपोर्ट 2021 जारी की है? तो जारी किया गया है डब्ल्यू एम ओ के द्वारा, डब्ल्यू एम ओ के द्वारा जारी किया गया है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा। विकलांग लोगों के कल्याण के लिए दिव्यांग विभाग की स्थापना करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो पहला राज्य महाराष्ट्र है। निम्नलिखित में से किस नाम से हाल ही में भोजपुरी का पहला O T T app launch किया गया है? तो किस नाम से लॉन्च किया गया है? चौपाल के नाम से लॉन्च किया गया है, ठीक है, चौपाल के नाम से लॉन्च किया गया है। उसके बाद है कि मोपा ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो मोपा ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा जो है गोवा में स्थित है और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किया गया है। तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। पहला जी ट्वेंटी फाइनेंस और सेंट्रल बैंक डिप्टी मीटिंग का मेजबान कौन सा शहर करेगा? तो बेंगलुरु शहर करेगा, ठीक है, बेंगलुरु शहर करेगा। फीफा फुटबॉल विश्व कप 2022 में फीफा फेयर प्ले देश, फीफा फेयर प्ले देश का अवार्ड निम्न में से किसे मिला है? ये बहुत ही अच्छा सवाल है, ठीक है, कि फीफा फुटबॉल विश्व कप 2022 में फीफा फेयर प्ले देश का अवार्ड किसके द्वारा जीता गया है? तो इंग्लैंड के द्वारा जीता गया है। जो फीफा 2022 का किस देश में हुआ था? तो कतर में हुआ था, ठीक है, कतर में हुआ था। इसका विजेता कौन है? तो अर्जेंटीना इसका विजेता है। उप विजेता कौन है? तो फ्रांस आपका इसका उप विजेता है, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है कि गोल्डन बॉल किसे मिला था? तो लियोनेल मेसी को मिला था गोल्डन बॉल। इनका संबंध अर्जेंटीना देश से है और ये आपको याद रखना है कि अर्जेंटीना के कैप्टन थे। गोल्डन बूट किसे मिला था? तो किलियन एम्बापे को मिला था, किलियन एम्बापे को मिला था, ठीक है, एम्बापे। इनका संबंध किस देश से था? तो इनका संबंध फ्रांस से था। उसके बाद सबसे युवा खिलाड़ी कौन है? जो सबसे युवा खिलाड़ी का पुरस्कार किसे मिला था? तो एंजो फर्नांडिस को। इनका संबंध अर्जेंटीना से था। और गोल्डन ग्लव्स का अवार्ड किसे मिला था? तो मार्टिनेज को मिला था। यहाँ पर लिख देते हैं मार्टिनेज को मिला था। इनका भी संबंध आपके अर्जेंटीना देश से था। जो फीफा विश्व कप 2022 हुआ उसमें कुल कितना टीम भाग लिया? तो कुल आपके 32 टीम भाग लिया था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि किस शहर को जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के तहत आयोजित होने वाले शहरी विकास पर अर्बन ट्वेंटी इवेंट की अध्यक्षता मिली है? तो किसे मिला है? अहमदाबाद शहर को मिला है, ठीक है, अहमदाबाद शहर को मिला है। बिहार में जातीय गणना, बिहार में जो है जातीय गणना की शुरुआत कब से की गई है? तो इसकी शुरुआत जो है 7 जनवरी 2023 से किया गया। और इसकी शुरुआत कहाँ से होता है? तो वैशाली जिले से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा किया जाता है। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर कहाँ नीलगाय अनुसंधान केंद्र स्थापित करेगा? तो वीर कुंवर सिंह कृषि विश्वविद्यालय डुमरांव में करेगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, किस देश ने लिंग पहचान सुधार विधेयक पारित किया है और लिंग परिवर्तन, लिंग परिवर्तन नियमों को आसान बनाया है? तो स्कॉटलैंड, स्कॉटलैंड के द्वारा बनाया गया है, स्कॉटलैंड के द्वारा बनाया गया है। किस बॉलीवुड अभिनेता को हाल ही में एम्पायर पत्रिका द्वारा अब तक के 50 महानतम अभिनेताओं की सूची में शामिल किया गया है? तो किसे किसे शामिल किया गया है? शाहरुख खान को शामिल किया गया है, ठीक है। उसके बाद है कि हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय राज, राजमार्ग प्राधिकरण, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो संतोष कुमार यादव को नियुक्त किया गया है, संतोष कुमार यादव को नियुक्त किया गया है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण इसकी स्थापना कब किया गया है? तो 1988 में इसका स्थापना किया गया है। हाल ही में खबरों में रही 10 सूत्री शांति योजना क्या है? तो रूस यूक्रेन युद्ध से संबंधित योजना है, रूस यूक्रेन से संबंधित आपकी योजना है, तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। किस राज्य ने हाल ही में राज्य में महिलाओं के लिए 30% क्षैतिज आरक्षण लागू करने के लिए एक विधेयक पेश किया है? तो एक विधेयक पेश किया गया है उत्तराखंड विधानसभा में, ठीक है, उत्तराखंड विधानसभा में। तो जब तक विधेयक है तो आपको एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, कानून बन जाएगा तो आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है, तो तब तक याद रखिएगा कि सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है कि हाल ही में कौन सा संस्थान एक कथित रैंसमवेयर हमले से एक सप्ताह से अधिक समय तक हैक रहा? रैंसमवेयर क्या है? तो एक सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर को हैक कर लेता है, ठीक है। तो रैंसमवेयर हमले का एक सप्ताह से अधिक समय तक हैक रहा। तो आपको याद रखना है कि जो एम्स का सर्वर था एक सप्ताह तक आपके हैक रहता है रैंसमवेयर सॉफ्टवेयर के माध्यम से। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस मंत्रालय ने काशी तमिल संगमम का आयोजन किया है? ये किया गया है शिक्षा मंत्रालय के द्वारा, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा किया गया है। भारत ने किस देश के साथ आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो हाल ही में भारत जो है ऑस्ट्रेलिया के साथ में किया है। और साथ ही आपको याद रखना कि आठ महीना पहले जो है संयुक्त अरब अमीरात के साथ में किया था भारत ने, ठीक है। तो हाल ही में बोला जाएगा तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो संयुक्त अरब अमीरात है ये क्वेश्चन पूछा गया था bpsc के द्वारा पहले, ठीक है। उसके बाद है कि हाल ही में किस मंत्रालय ने पोषक तत्व आधारित सब्सिडी योजना की घोषणा की है? तो किसके द्वारा किया गया है? रसायन और उर्वरक मंत्रालय के द्वारा किया गया है। न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ ने भारत के खाली स्थान मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदभार ग्रहण किया है। तो किस नंबर के? तो पचासवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदभार ग्रहण किया है। किस देश ने हाल ही में दूसरी बिम्स्टेक कृषि मंत्रियों की बैठक की मेजबानी की है? तो किसके द्वारा किया गया है? भारत के द्वारा किया गया है, भारत के द्वारा किया गया है। भारत के पहले निजी तौर पर विकसित रॉकेट का क्या नाम है? भारत के पहले निजी तौर पर विकसित रॉकेट का क्या नाम है? तो विक्रम यस नाम है, विक्रम यस रॉकेट का नाम है। हाल ही में किसने ई कुंभ पोर्टल लॉन्च किया है? तो ई कुंभ पोर्टल जो है द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। और इसका उद्देश्य क्या है? तो स्थानीय भाषा में तकनीकी पाठ्यक्रम प्रदान करना इसका उद्देश्य है। वन विभाग द्वारा बिहार के किस जिले में हाथी बचाव केंद्र स्थापित किया जा रहा है? तो पश्चिम बंगाल में किया जा रहा है। बिहार के किस शहर में भगवान शिव की 111 फीट ऊंची प्रतिमा का उद्घाटन किया गया है? तो सासाराम में किया गया है। इसे वीवीआई मार्क कीजिएगा, इसे वीवीआई मार्क कीजिएगा। बेस्ट प्लस ऐप का उद्देश्य क्या है? बेस्ट प्लस ऐप का उद्देश्य क्या है? तो सरकारी स्कूल की निगरानी करना इसका उद्देश्य है। बिहार के नवादा जिले से किसको इफ्को साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो जयनंदन को सम्मानित किया गया है, जयनंदन को सम्मानित किया गया है।
मिस्र के काहिरा में आयोजित संसदीय सम्मेलन में बिहार से कौन शामिल हुए हुआ था? बिहार से जो है कौन आपके शामिल हुए थे? तो डॉक्टर संजय जायसवाल शामिल हुए थे। इसे दोबारा देखिएगा, मिस्र के काहिरा में आयोजित संसदीय सम्मेलन में बिहार से कौन शामिल हुए थे? तो डॉक्टर संजय जायसवाल शामिल हुए थे। निम्नलिखित में से कौन सा देश वर्तमान में जून 2022 में भारत को कच्चे तेल का दूसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता देश है? तो उस समय देखिए जून 2022 में आपके रूस सेकंड पर था, ठीक है, लेकिन दिसंबर 2022 में, दिसंबर, एक सेकंड रुकिए, दिसंबर दिसंबर 2022 में जो है पहला स्थान पर कौन है? तो पहला स्थान पर आपके रूस है, दूसरा स्थान पर इराक है और तीसरा स्थान पर आपके सऊदी अरब है, ठीक है, तीसरा स्थान पर आपके सऊदी अरब है। तो इसे अपने देख लीजिएगा अपने हिसाब से, क्योंकि ये चेंज कर गया है डाटा, और लेकिन इनके द्वारा पूछा गया है जून 2022, अगर जून 2022 का आंसर मारिएगा तो रूस हो जाएगा, ठीक है, लेकिन दिसंबर 2022 का आपको बता चुके हैं कि पहला में आपके रूस हो जाएगा, दूसरा में इराक, तीसरा में सऊदी अरब है। उसके बाद है कि कैबिनेट मिशन योजना में कौन प्रस्तावित नहीं था? कैबिनेट मिशन योजना में जो है कौन आपके प्रस्तावित नहीं था? 1946 में आता है। तो भारतीय संघ का निर्माण प्रस्तावित था, अंतरिम सरकार की स्थापना, संविधान सभा के लिए चुनाव, पाकिस्तान का निर्माण आपके शामिल नहीं था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि सत्रह सौ तिरसठ में पटना में स्थित अंग्रेजों की फैक्ट्री पर अधिकार किया था, तो किसके द्वारा किया गया था सत्रह सौ तिरसठ में? तो नवाब मीर कासिम के द्वारा किया गया था, नवाब मीर कासिम के द्वारा किया गया था। तेरहवीं शताब्दी में बंगाल के प्रांतपति गयासुद्दीन ने युद्ध किया था, तो किससे युद्ध किया था? तिरहुत के राजा के साथ में, तिरहुत के राजा के साथ में, और जो उनका नाम था राजा रामदेव, राजा रामदेव सिंह के साथ में जो है गयासुद्दीन ने युद्ध किया था। बिहार में बिहपुर की घटना का संबंध है, तो किससे संबंध है? तो सत्याग्रह से इसका संबंध है, सत्याग्रह से इसका संबंध है। बिहार छात्र परिषद को संगठित किया था, तो किसने संगठित किया था? राजेंद्र प्रसाद ने संगठित किया था, राजेंद्र प्रसाद ने संगठित किया था।
विधान परिषद के सदस्यों की न्यूनतम संख्या होती है तो कितनी होती है? न्यूनतम आपके 40 होती है, ठीक है, न्यूनतम आपके 40 होती है। बिहार में कितना है? तो 75 है, बिहार में 75 है। वर्तमान में विधान परिषद कितने राज्यों में है? तो 6 राज्यों में है, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश है, ठीक है। उसके बाद है कि किस संविधान संशोधन ने शिक्षा का अधिकार प्रदान करने वाला एक नया अनुच्छेद 21 ए संविधान में जोड़ा गया? तो इसे जो है 86वां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जोड़ा गया, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रथमता आपात स्थिति की घोषणा कितने समय काल के लिए सीमित की जा सकती है? प्रथमता जो है आपातकाल स्थिति की घोषणा कितने समय अंतराल के लिए सीमित की जा सकती है? तो छः माह के लिए, ठीक है, छः माह के लिए। इसे हर छः माह में आपके बढ़ाया जाता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो आपातकाल है अनुच्छेद तीन सौ बावन में है, अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार बिहार में मक्का की सर्वाधिक प्रति हेक्टेयर उत्पादकता निम्न में से किस जिले में सर्वाधिक है? तो अररिया में सर्वाधिक है। और उत्पादन सर्वाधिक किसका है? तो कटिहार का है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि सर्वाधिक चावल का उत्पादन रोहतास में और प्रति हेक्टेयर सबसे अधिक कहाँ पर? तो पश्चिम चंपारण में है। सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन कहाँ पर? रोहतास में, प्रति हेक्टेयर बेगूसराय में, ठीक है। उसके बाद है कि बिहार के किस जिले में सबसे अधिक दलहन का उत्पादन होता है? तो सबसे अधिक आपके पटना में होता है। अगर प्रति हेक्टेयर बोल देगा सबसे अधिक तो जहानाबाद हो जाएगा, ठीक है, जहानाबाद हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, एक सेकंड रुकिए, फ़ोन काम नहीं कर रहा। नेक्स्ट है केंद्रीय बजट 2022-23 में उद्योग के लिए कॉल गैसिफिकेशन तथा कोयले को रसायन में परिवर्तित करने हेतु कितने निजी परियोजनाओं को स्थापित करने की योजना है? तो टोटल आपके इसमें जो है चार, ठीक है, चार परियोजनाओं को स्थापित करने की योजना है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार किसी भी वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्ति के ट्रांसफ़र से हुई किसी भी आय पर कितने प्रतिशत की दर से कर लगाया जाएगा? तो 30% की दर से आपके कर लगाया जाएगा, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत आपके वनावरण है? तो सात पॉइंट आठ चार परसेंट है, ठीक है। वनावरण वृक्ष कितना है तो दो पॉइंट चार आठ है, दो पॉइंट चार आठ परसेंट है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे अधिक कहाँ पर वन है? कैमूर में है। सबसे कम शेखपुरा में है। उसके बाद मैथ का सवाल है, तो इसका आंसर हम बता देते हैं, आप लोग सोल्व कर लीजिएगा। 141 का सी, 142 का डी, 143 इसका भी बी होगा, बी। 144, 144 का सी है, 145 डी है, 146 ए है, एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस डी, एक सौ अड़तालीस सी, एक सौ उनचास ए, एक सौ उनचास का ए, उसके बाद 150 सी। तो टोटल आपके हमने तो 140 प्रश्न डिस्कस किया और 10 प्रश्न आपने सोल्व किया, तो टोटल आपके हो गया 150 प्रश्न, ठीक है। 150 में से आप सभी लोग कितने प्रश्न सही किए हैं उसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा।